नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं, देखते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएँ हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बात और, जो नए व्यूअर हैं या नए मित्र हैं जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले आप लोग सब्सक्राइब कर लें, उसके बाद में ये बेल आइकन है इसको भी क्लिक कर दें ताकि जब भी किसी भर्ती का कोई अपडेट होगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो ये चैनल आपके लिए है। खबर की शुरुआत करते हैं उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती से। समाचार पत्रों में लिखा हुआ है, उनहत्तर हजार भर्ती तत्काल शुरू कराए सरकार। उत्तर प्रदेश दूरस्थ बीटीसी शिक्षक संघ की बैठक मंगलवार को सदर बीआरसी में हुई और इसमें उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती को इलाहाबाद हाईकोर्ट के अनुसार शीघ्र शुरू कराए जाने की मांग की गई है। ये बीटीसी के अभ्यर्थी हैं और शिक्षा मित्र हैं जो ये कह रहे हैं कि अब उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती को जो सिंगल बेंच ने ऑर्डर दिया है चालीस पैंतालीस पर, यानी कि जिस आधार पर पिछली भर्ती हुई थी अड़सठ हज़ार पाँच सौ, उसी आधार पर भर्ती कराने की मांग हो रही है। यहाँ पर इन लोगों ने उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश चंद्र शर्मा के माध्यम से जो प्रस्ताव मुख्यमंत्री को दिया गया था, कहा है कि उसे अविलंब लागू किया जाए। उन्होंने कहा कि प्रदेश में शिक्षा मित्रों की स्थिति अत्यंत दयनीय हो गई है और अभी तक अप्रैल का मानदेय विभाग नहीं दे सका है। वहीं समायोजित रहे शिक्षा मित्रों का एरियर भुगतान करने में लेखा कार्यालय विलंब कर रहा है और सरकार तो कट ऑफ को बदलने के लिए अभी तक डबल बेंच में नहीं गई है, ना ही कोई अधिकृत बयान दिया है। और कल इसका एक कोर्ट केस है। विद्यार्थियों ने बहुत सारे कोर्ट केस किए थे कट ऑफ को बदलवाने के लिए डबल बेंच में। इन सभी जितने भी कोर्ट केस थे सबको टैग कर दिया गया, सबको जोड़ दिया गया है और इनकी इकट्ठा सुन, सुनवाई कल होगी। कल उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में जो भी अपडेट होगी आपको समय समय पर मिलती रहेगी। और यहाँ पर उनहत्तर हज़ार से संबंधित एक और सूचना छपी हुई है, लिखा है शिक्षक भर्ती के लिए दो तरह के कट ऑफ से असमंजस। आपको मालूम होगा कि शिक्षक भर्ती के कट ऑफ के लिए दो कोर्ट केस किए गए थे, एक लखनऊ खंडपीठ में चल रहा था और एक इलाहाबाद हाई कोर्ट की मुख्य पीठ में। जो लखनऊ की खंडपीठ थी और वहाँ के जज थे डॉक्टर राजेश चौहान। राजेश चौहान जी की बेंच ने कहा था कि ये जो भर्ती है जिसमें सरकार ने कहा है कि 60% और पैंसठ प्रतिशत कट ऑफ हो, ये इस पर ना हो करके चालीस पैंतालीस पर हो, जिस आधार पर पिछली भर्ती हुई थी। और इसी तरीके से जो इलाहाबाद हाईकोर्ट की जो मुख्य पीठ पर मुकदमा चल रहा था उसमें उसके जो जज थे वो थे प्रकाश पाडिया। उन्होंने ये कहा कि सरकार ने जो जियो बनाया है उसका समय गलत है और नोटिफिकेशन के आधार पर भर्ती हो। कुल मिलाकर के दोनों आर्डर में काफ़ी विरोधाभास है। जहां पहले ऑर्डर में साफ-साफ कहा गया है कि ये चालीस पैंतालीस पर हो, वहीं दूसरे ऑर्डर पर कुछ भी नहीं कहा गया है कट ऑफ को लेकर के। तो अब देखते हैं कि ये विवाद कब खत्म होता है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का।
इसके बाद में एक और सूचना है अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापक भर्ती की। अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापक भर्ती की लिखित परीक्षा में बहुत कम अभ्यर्थी पास हुए थे और चूँकि वो जो पेपर था वो डिस्क्रिप्टिव था, वो ऑब्जेक्टिव नहीं था और उसमें केवल अड़सठ हज़ार पाँच सौ के बदले में केवल इकतालीस हज़ार पाँच सौ छप्पन अभ्यर्थी ही सफल हुए थे। इसके बाद में बहुत सारी सीटें खाली रह गई थीं। उन खाली सीटों की बात यहाँ पर हो रही है। लिखा है कि अभी तक सरकार ने कोई भी निर्णय नहीं, विद्यार्थियों में असंतोष है। लिखा है परिषदीय स्कूलों की अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापक भर्ती की लिखित परीक्षा के रिजल्ट शुरू से विवादित थे। इन्होंने परिणाम पर सवाल उठाए और उनसे आवेदन लेकर उत्तर पुस्तिकाओं का पुनर्मूल्यांकन कराया गया और सफल अभ्यर्थियों की नियुक्ति भी दी जा चुकी है। इसके बाद कापियों के मूल्यांकन व अन्य नियमों को आधार बनाकर नियुक्ति पाने का जतन निरंतर जारी है। यह प्रक्रिया अनवरत इसलिए जारी है क्योंकि भर्ती में अब भी हजारों सीटें रिक्त हैं। असल में सीटें रिक्त हैं। अभी कुछ दिन पहले आया था कि बहुत सारे विद्यार्थी कोर्ट जा रहे हैं और अपनी कापियाँ दोबारा जंचवा रहे हैं और सभी अभ्यर्थियों को नंबर भी मिल रहे हैं। इस तरीके से उनकी नियुक्ति उनकी नियुक्तियाँ लगातार हो रही हैं, यानी कि वो लगातार पास किए जा रहे हैं। और जब तक इन जो शेष सीटें थीं, लगभग चौबीस हज़ार शेष सीटें हैं, इन पर कोई निर्णय नहीं हो जाता है तब तक ये प्रक्रिया इसी तरीके से चलती रहेगी। विद्यार्थियों की मांग है कि ये जो शेष सीट हैं लगभग चौबीस हज़ार, इनको उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जोड़ा जाए। इसके बाद में जो अगली सूचना है वो है बीएड प्रवेश परीक्षा के परिणाम की। बीएड प्रवेश परीक्षा का परिणाम परसों शाम को ही आ गया था और लिखा हुआ है सर्वर डाउन से दिक्कत, बीएड की राज्य स्तरीय प्रवेश परीक्षा का रिजल्ट और आंसर की मंगलवार को जारी हो गई। सुबह 10 बजे विश्वविद्यालय ने रिजल्ट घोषित कर दिया, लेकिन सर्वर डाउन हो, होने से अभ्यर्थियों को रिजल्ट डाउनलोड करने में काफ़ी मशक्कत करनी पड़ी। नीचे लिखा हुआ है कि अगर कोई आपत्ति है आंसर की में तो 23 मई तक आपत्ति दर्ज कर सकते हैं और आपत्तियां दूर करने के बाद में 27 और 28 मई को विद्यार्थियों की रैंकिंग जारी की जाएगी और 1 जून से विद्यार्थियों की काउंसलिंग होगी। अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की पीसीएस मुख्य परीक्षा के बारे में सूचना है। लिखा पीसीएस मेंस के लिए अब 23 तक आवेदन। पीसीएस 2018 की मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन की तिथि 23 मई तक बढ़ा दी गई है, जबकि फॉर्म में संशोधन की तिथि बढ़ाकर 24 मई की गई है। वेबसाइट ओवरलोड होने पर 500 से अधिक अभ्यर्थी अभ्यर्थियों के फॉर्म न भर पाने के कारण उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने यह निर्णय लिया है। अभ्यर्थियों ने आयोग में प्रत्यावेदन देकर आवेदन की तिथि बढ़ाने की मांग की थी। तो पहले की जो डेट थी वो 16 मई थी और अब इसकी जो लास्ट डेट है वो 23 मई है। जो अभ्यर्थी अभी तक आवेदन न कर पाए हों इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद में एक और सूचना है, समाचार पत्र में दिया हुआ है कि बारहवीं पास सेना में अफसर बनने का मौका। लिखा है सेना में बारहवीं के बाद अधिकारी बनने का मौका है। इसके लिए टेक्निकल एंट्री स्कीम की आवेदन प्रक्रिया शुरू हो गई है। 8 जून तक ऑनलाइन आवेदन किया जा सकता है। सेना में परमानेंट कमीशन के तौर पर यह भर्ती की जाती है। इसके लिए बारहवीं में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, पीसीएम होना जरूरी है। तीनों विषय में कुल मिलाकर के कम से कम सत्तर प्रतिशत अंक की अनिवार्यता है।
आवेदक की आयु 16 वर्ष छः माह से 19 वर्ष छः माह के बीच में होनी चाहिए और इस कोर्स के तहत 90 पदों पर भर्ती की जाएगी। कोर्स के तहत चार वर्ष का प्रशिक्षण हासिल करने के बाद सेना में परमानेंट कमीशन प्राप्त होगा। तो जो अभ्यर्थी सेना में जाना चाहते हों अच्छे पद पर, वो भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। लास्ट में एक सूचना है ओ लेवल करने के लिए, कम्बेल के लिए आवेदन आवेदन आज से। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में diploma in computer application DOEACC O level 2019-20 में प्रवेश के लिए आवेदन 22 मई से शुरू होगा। इच्छुक अभ्यर्थी किसी भी दिवस में सुबह 10 से शाम 4 बजे के मध्य सेंटर ऑफ कंप्यूटर एजुकेशन विज्ञान संकाय से फॉर्म प्राप्त कर सकते हैं। फॉर्म प्राप्त एवं जमा करने की अंतिम तिथि 14 जून है। तो ये इलाहाबाद विश्वविद्यालय से हो रहा है, जो अभ्यर्थी ओ लेवल करना चाहते हो तो वो कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की अपडेट और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये सूचना आपको अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक कर दें। जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया, सब्सक्राइब भी कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।